आज की वीडियों लोग बात कर रहे हैं BPSC सिचक भरती 223 के बारे में Other State की बात करें तो उनके लिए भी DV के लिए नया नोटिस दारी हो गया यानि की Document Verification के लिए अब आप सुच रहे हों के रिजल्ट तो आया नहीं में क्या चीज कही गई है चलिए आपको दिखाते हैं तो यहां देख सकते हैं यह सुचना जो है 9-10 मादमिक यूम 11-12 उच मादमिक अभ्यरतियों का दस्तावे सत्यापन Document Verification के संब्द में है यानि कि जो 9-10 11-12 का परिछा दिये भी हाले में BPSC के माद्यम से 24-25-26 में 25-26 तारीक को जो 9 उने पेपर दिया था जैसे कि 25 तारीक को अगर बात करें तो बाजा का पेपर 26 तारीक के सुबह की पाली में 9-10 और 11-12 का साम की पाली में उने परिछा दिया था ऐसे लोग का डॉक्मेंट बेरिफिकेशन 4 सितंबर से 12 सितंबर के बीच किया जाएगा अब ज़्यादा लोग ये सोच रहे होंगे कि अभी तो रिजल्ट आया नहीं डीवी क्यों कराया जाए तो डीवी कराने का इनका में कारण क्या है ये लोग चाते हैं कि ऐसे लोग का ही रिजल्ट निकाले हैं जो लोग वैलिड है मतलब जो लोग इन्वैलिड है जो लोग गलत रगे से डॉकुमेंट अब लोड करके और एक्जाम दे दिये हैं बहुत सारे ऐसे कांडिडेट हैं इसलिए ने ऐसा करना पड़ रहा है छाटने के लिए ने जहां-जहां जिस डिस्टिक के निवासी है अब्यर्थी उसी डिस्टिक में यानि कि आपने यह स्टिट सार्टिफिकेट आपने जिस जिले से प्राप्त किया था अर्थात आप उसी जिले के निवासी होंगे जहां से आपने यह स्टिट प्राप्त किया था ठीक है तो यह स्टिट जहां से भी आपने प्राप्त किया था सार्टिफिकेट वहीं जाकर कि आपको DB करानी है, 4 से नमबर से 12 से नमबर के 20, फिलाल अनराज्य के अभयर्थियों का जो DB होगा, देख सकते हैं, अनराज्यों के अभयर्थी जो है, उनके लिए सुचना है कि उनका DB जो है, पटना मुख्याले में कराए जाएगा, यानि कि उनका तो special कोई district है, नहीं, बिहार में, क्योंकि वो other state के है, तो उन्हें क्या करना होगा, उन्हें participate किये थे, तो ओ लोग अपना DB जो है other state वाले जाकर के पटना में कराएंगे, अधर कहीं नहीं कराना होगा, फिलाल मुख्य जो अभ्यर्थी होंगे, अपना दस्तावे सत्यापन निर्धारित अवज के अंदर अपने जिला मुख्याले में कराना सुनशित करेंगे, इसके बाद उन्हें दोबारा मौगा नहीं दिया जाएगा, तो फिलाल 4 सितंबर से 12 सितंबर के बीच, 8 दिन का समय दिया फिलाल बात करें, पियर्टी का जुनों ने 24-25 में एक्जाम दिया था, ऐसे लोगों के डिवी जो है इसके बाद होगा, क्योंकि जो विप्यस्ती अध्यक्स है, मानने अतुल परसाद उन्हों साब पहले ही कर दिया, पहले 11 का रिजल जारी करेंगे, फिर 9-10 का रिजल जा फिलाल कोट ब्यर्थी गए है, उन्हें जरूर कुछ नो कुछ राहत मिलेगी बीडवालों को, और बाकी कुछ और सुचना आती है, तो चलने के मादें सुपताय जागा, भी लबस इतना ही धन्यवाद